Naskar Dosto, हमारी YouTube channel Jyotsna mobile care में आप सभी को स्वागत करते हैं। दोस्तों आज हमारे पास एक Vivo Y95 का मोबाइल कोरियर हुआ है और इसका Problem है दोस्तों, ये डिस्प्ले पे ग्राफिक्स नहीं आ रहा है और इस पे लाइट भी नहीं आ रहा है। फिलहाल दोस्तों ये मोबाइल जो मैकेनिक भाई ने हमारे पास कोरियर किए हैं, उनका उन्होंने ये मोबाइल को काफ़ी देर काम भी इस पर किया है, लेकिन ये फॉल्ट को उन्होंने फाइंड नहीं कर पाया। फिर हमारे पास ये मोबाइल को कोरियर कर दिए। तो आज हम दोस्तों इस पर चेक करेंगे कि इस पर क्या Problem से ये मोबाइल डिस्प्ले नहीं आ रहा है और लाइट भी नहीं आ रहा है, Blank Display है। तो पहले हम दोस्तों मोबाइल को कम्प्लीटली ऑन करेंगे और ऑन करने के बाद हमारी जो भी बैट की सप्लाई कहाँ कहाँ पर जाती है इसको पहले चेक करेंगे। यहाँ पर तो कम्प्लीटली हमने चेक कर लिया है कि यहाँ पर जो इस हमारी लाइट सेक्शन के पास और हमारी नेटवर्क सेक्शन के पास और जहाँ जहाँ इसका we bat की सप्लाई जाना चाहिए वो कम्प्लीटली जा रहा है। फिर भी हम अब हम दोस्तों इसका जो ग्राफिक्स आईसी है और जो हमारी एलसीडी वीएसपी सिग्नल जाती है और एलसीडी वीएसएन हमारी एलसीडी कनेक्टर तक हमारी जो वीएसपी सिग्नल और वीएसएन सिग्नल जाती है उसको एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये जो केमिस्ट्रिक आपको डायग्राम मैंने यहाँ पर शो कर ली है, इसका जो एलसीडी वीएसएन और वीएसपी लाइन ये जो आईसी से यहाँ से अंदर जाती है और उसके पास जो कॉयल होती है वो कॉयल के पास हमारी वीपीएच की पावर सप्लाई पहले आती है क्या नहीं आती है पहले हम चेक करेंगे। और हमारी वीपीएच की पावर यहाँ पर ए आईसी को हमको नहीं मिलता होगा तो ये हमारी मोबाइल तो कंप्लीट ऑन हो जाएगा और हमारी डिस्प्ले ब्लैंक ही आएगा। ये वीवो 95 पे काफ़ी देर होती है दोस्तों। वीवो 91 और 95 जो हमारी क्वालकॉम की सीपीयू आती है और जहाँ हमारी एमटीके की सीपीयू आती है जो Blank Display की Problem आती है ये आईसी की वजह से काफ़ी देर होती है। तो पहले हम दोस्तों ये जो कॉयल लगी हुई है वो कॉयल को ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद पहले कॉयल को चेक करेंगे इस पर वोल्टेज आता ही या नहीं आता। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर कुछ भी वोल्टेज शो नहीं हो रहा है। ये जो आउटपुट हमारी वीपीएच पावर की आउटपुट वोल्टेज है यहाँ से कम्प्लीटली कुछ भी शो नहीं हो रहा है, लेकिन इसका इनपुट से हमको कम्प्लीटली थ्री पॉइंट समथिंग जो हमारी बैटरी के बैटरी के वोल्टेज हमारी we bat की सप्लाई इसका जो प्राइमरी लाइन से हमको शो हो रही है, इसका सेकेंडरी लाइन से हमारी जो वीपीएच पावर की लाइन होती है वो यहाँ से शो होती है नहीं होती है। इसलिए हमको ये कॉयल को पहले ओपन करना पड़ेगा। ये ये कॉयल को ओपन करने के बाद हम चेक करेंगे अगर कॉयल सही होगा तो इसका लाइन कहाँ से ब्रेक हो रही है, और उसके बाद हम चेक करेंगे अगर ये कॉयल आपकी ओके होगी तो हंड्रेड परसेंट इस आईसी पे आपको वीएसएन और जो हमारी सिग्नल होती है एलसीडी तक जाती है वो सिग्नल को आपको चेक करना पड़ेगा।
ये देखिए दोस्तों, यहाँ से हमने तो वो कॉयल को ओपन कर लिए। यहाँ से हमको मल्टीमीटर को बजर के मोड में सेट करके इसको चेक करेंगे कि ये कम्प्लीटली हमारी कॉयल पूरी तरह से ठीक है या नहीं है, क्योंकि हमारी तो इनपुट यहाँ से क्योंकि हमारी इनपुट वोल्टेज तो यहाँ से कब हमको शो हो रही थी। और हमारी ये देखिए दोस्तों, यहाँ से जो हमको डाउट था जिसके ऊपर जो हमारी केमिस्ट्री के अंदर इसका वोल्टेज यहाँ से आउटपुट नहीं हो रहा था, एक कॉयल हमारी कम्प्लीटली ख़राब हो गई है दोस्तों। यहाँ से हम एक नया कॉयल को यहाँ से पेस्ट करेंगे और उसके बाद हम मोबाइल को डायरेक्टली चेक करेंगे कि हमारी मोबाइल जो ग्राफिक्स नहीं आ रहा है उस कंडीशन पे ये मोबाइल सही हुआ या नहीं हुआ। हमारी जो वीपीएस पावर की लाइन यहाँ से जाती है ये तो कम्प्लीटली हमने यहाँ से पेस्ट कर ली है। अब दोस्तों हम मोबाइल को चेक करेंगे कि हमारी मोबाइल जो कम्प्लीटली Blank Display का सोल्यूशन सही हो गया या नहीं हुआ, इसको चेक करेंगे। ये देखिए दोस्तों, सक्सेसफुली हमारी जो Vivo Y95 का मॉडल हमारी Blank Display का सोल्यूशन यहाँ से सक्सेसफुली रिपेयर हो गया है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो पे।